फ्रेंड्स, मैं आलोक राज आप सभी का स्वागत करता हूं और आप सभी को मेरा जय श्री राम। फ्रेंड्स, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ पे नियमित रूप से current affairs और का मॉक टेस्ट और जीके GS का मॉक टेस्ट, फिर उसके बाद current affairs व्याख्यात्मक वन लाइनर्स दोनों प्रकार के मिलते हैं और ये रोज़ाना मिलते हैं फ्रेंड्स, और साप्ताहिक मिलते हैं, फिर मंथली भी मिलता है और एग्जाम वाइज भी मिलता है। जीके और GS के नोट्स भी यहाँ पे मिलते हैं। यदि आपको पीडीएफ नोट्स चाहिए किसी भी चीज़ का तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, उसे वहाँ पे जाके आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, यदि आपको कोई ऐसा टॉपिक है जो समझ में नहीं आ रहा है तो उस टॉपिक का नाम आप मुझे बताएं कमेंट बॉक्स में, मैं उससे रिलेटेड टॉपिक को सरल भाषा में और सुगम्य भाषा में आपको समझने लायक और बाई ट्रिक बना के उसकी वीडियो पोस्ट करूँगा। ठीक है फ्रेंड, तो आप उसे कमेंट ज़रूर करें। तो चलते हैं, समय न गंवाते हुए आज के पहले current affairs को देखते हैं। पहला current affairs क्या है, ये current affairs test series दो है, दूसरा है। तो देखते हैं, पहला है कि हाल ही में किस देश ने विश्व का पहला ब्लू बॉन्ड जारी किया है। फ्रेंड्स, आप टिक लगाइए कौन सा सही हो सकता है, और फिर मैं अभी बताता हूँ इसका सही उत्तर क्या है। सही उत्तर सेशल्स है, यानी कि सेशल्स ने विश्व का पहला ब्लू बॉन्ड जारी किया हुआ है। इसका उद्देश्य ये है कि समुद्रिक एवं मत्स्य पालन परियोजनाओं को प्रोत्साहन प्रदान करना। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिर देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन यह है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा किस शहर, किस स्थान का नाम बदल के अयोध्या रखे जाने की घोषणा की गई है। फ्रेंड्स, आप बताइए कौन सा ये शहर हो सकता है। मैं अभी बताता हूँ, इसका इसका जो सही उत्तर है वो फैजाबाद है। फैजाबाद का नाम बदल के योगी आदित्यनाथ ने इसका अयोध्या नाम रखा है, मतलब रखने की घोषणा की है। और फिर इन्होंने वहाँ का जो मेडिकल कॉलेज है जिसका नाम राजर्षि दशरथ है, और एयरपोर्ट का नाम भी राम के नाम पर रखने की घोषणा की है। तो फ्रेंड्स, इसके पहले भी इन्होंने इलाहाबाद का नाम बदल के प्रयागराज कर ही दिया है। और देखते हैं कौन कौन सा शहर का नाम बदलता है। फिर अगला current affairs देखते हैं। अमेरिकी वैज्ञानिकों द्वारा एक वानर की प्रजाति के दांत का कितने वर्ष पुराना जीवाश्म खोजने का दावा किया गया है। फ्रेंड्स, इसका सही उत्तर क्या हो सकता है बताइए तो। इसका सही उत्तर होगा ए 1.25 करोड़ वर्ष पुराना, यानी कि अमेरिकी वैज्ञानिकों ने वानर की एक ऐसी प्रजाति की है, कहा इनके अनुसार ये कहा जा रहा है कि यह विश्व का सबसे छोटा वानर हो सकता है जिसका वजन 3.6 किलोग्राम है होगा। और ये <clears throat> प्रजाति बिल्कुल ही विलुप्त हो चुकी है जिनके दांत इन्होंने खोज निकाला है। ठीक है, ये अमेरिका के वैज्ञानिकों ने इसको खोजा है। तो फ्रेंड्स, चलते हैं अगले current affairs के लिए। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला चौथा क्वेश्चन यह है कि आर्थिक मामलों की कैबिनेट कमेटी, जिसको शॉर्ट में सी सी ई ए बोलते हैं, ने ड्रेजिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया में कितना प्रतिशत सरकारी हिस्सेदारी बेचने की मंजूरी प्रदान की है। तो फ्रेंड्स, इसका सही उत्तर आप बताइए कितना हो सकता है। इसका सही उत्तर जो है वो हंड्रेड परसेंट है। ठीक है, इसका सही उत्तर डी है, नीचे है।
फिर देखते हैं अगला current affairs का। अगला क्वेश्चन ये है कि किस देश ने एक दिसंबर से इकतीस जनवरी के बीच भारत समेत 20 देशों को वीज़ा ऑन अराइवल के शुल्क में छूट प्रदान करने की घोषणा की है, जिससे पर्यटकों को करीब चार हज़ार चार सौ रुपये का फ़ायदा होगा। बहुत बड़ा फ़ायदा है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो कौन सा हो सकता है आप बताइए। तो इसका सही उत्तर डी होगा, थाईलैंड। यानी कि थाईलैंड ने एक दिसंबर से इकतीस जनवरी के बीच भारत समेत 20 देशों में, भारत ही नहीं भारत के अलावा और 20 देशों को थाईलैंड ने ऑन अराइवल के शुल्क में छूट देने की, जो वीज़ा बन बनता है ऑन अराइवल, उसमें छूट देने की घोषणा की है। इससे जो पर्यटक हैं उनको चार हज़ार चार सौ रुपये की फ़ायदा होने वाला है। फिर देखते हैं अगला current affairs क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है, पाकिस्तान में ईसा निदा केस में बरी होने वाली ईसाई महिला का नाम क्या है जिसने नीदरलैंड से शरण मांगी है? इसका विस्तृत व्याख्यात्मक भी सभी का मिल जाएगा, नीचे वीडियो में आप सर्च करिएगा तो current affairs सर्च करिएगा, ठीक है, तो वहाँ पर मिल जाएगा आपको। तो इनका जो नाम है, ये छठे छठा का जो आंसर है वो ये है कि ए है आसिया बीबी, यानी कि पाकिस्तान में ईसा निदा कानून में बड़ी हुई, मतलब इन्हें छोड़ दिया गया है। ईसाई महिला है आसिया बीबी, इनके परिवार के, इन्होंने अपने परिवार के लिए नीदरलैंड से शरण के लिए अर्जी दे दी हुई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, इंपॉर्टेंट सभी है फ्रेंड्स, इसे नोट कर ले या स्क्रीनशॉट लेके सेव कर ले। तो फिर अगला सातवां क्वेश्चन ये है कि फोर्टिस हेल्थ केयर के सीईओ का नाम क्या है जिसने हाल ही में इस्तीफा दे दिया है? इसका भी व्याख्यात्मक आपको वीडियो मिल जाएगा। इसका जो सही उत्तर होगा वो सी होगा, भवदीप सिंह। यानी कि भारत की दूसरी सबसे बड़ी hospital chain Fortis health care Bharat की दूसरी सबसे बड़ी है, में तीन पॉइंट पाँच साल मतलब साढ़े तीन साल से कंपनी के सीईओ के पद ये संभाल रहे थे भवदीप सिंह, तो इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। और फिर अगले करंट को देखते हैं, अगला करंट क्या है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि हाल ही में किस राज्य में एक केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना हेतु मंजूरी प्रदान कर दी गई है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो आप बताएं तो क्या हो सकता है? इसका सही उत्तर होगा डी बी सॉरी आंध्र प्रदेश होगा। यानी कि केंद्रीय मंत्रिमंडल भारत सरकार ने आंध्र प्रदेश में एक केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना को मंजूरी प्रदान कर दी गई है। आंध्र प्रदेश केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना विजय मतलब ये विश्वविद्यालय की जो स्थापना होगी वो आंध्र प्रदेश के आंध्र प्रदेश में एक विजय नगरम जिला है, उसी में एक रेली गाँव रेली गांव है, वहीं पे इसकी स्थापना होगी। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखते हैं नौवें क्वेश्चन को। नौवां क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? नौवां क्वेश्चन ये है कि किस देश के सरकारी न्यूज़ चैनल ने हाल ही में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस रोबोट को बतौर न्यूज एंकर समाचार वाचक नियुक्त किया है? इसका सही उत्तर आप बता सकते हैं क्या हो सकता है? इसका सही उत्तर डी होगा, चीन। यानी कि चीन की सरकारी एजेंसी है वहाँ की सिन्हुआ, उन उसने ही 8 नवंबर 2018 को दर्शकों के सामने एक वर्चुअल न्यूज एंकर समाचार वाचक पेश किया। अब दसवें क्वेश्चन को देखते हैं। दसवां क्वेश्चन क्या है? दसवां क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि केंद्र सरकार ने हाल ही में कितने हवाई अड्डों को पीपीपी योजना के तहत लीज पर देने हेतु मंजूरी प्रदान की गई है? तो इसका सही उत्तर आप बताएं तो क्या हो सकता है? इसका सही उत्तर मैं बता रहा हूँ, इसका सही उत्तर होगा छः। यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने छह हवाई अड्डों को सार्वजनिक और निजी भागीदारी, जिसको शॉर्ट में P P P triple P योजना के तहत लीज पर देने दिए जाने की मंजूरी प्रदान की है। इसका मुख्य उद्देश्य ये है कि राजस्व प्राप्ति ज़्यादा से ज़्यादा करना। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने आज 10 current affairs current affairs के क्वेश्चन पर चर्चा की और आप इस चैनल पर बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को नियमित current affairs का अभ्यास होता रहे, current affairs रोजाना मिलते रहे, व्याख्यात्मक और वन लाइनर्स दोनों। तो और जीके GS के नोट्स भी मिलेंगे, बाय ट्रिक मिलेंगे और उस पर भी काम चल रहा है। फ्रेंड्स, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दाएं साइड में जो बेल आइकन है उसे क्लिक करना ना भूलें, उसको क्लिक करिएगा तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। तो फ्रेंड्स, मैं आपसे एक और अनुरोध करना चाहता हूं कि सभी वीडियो लास्ट तक सुनें, क्योंकि आपके फ़ायदे की बात है ये, जो भी कंपटिशनर है उनके फ़ायदे की बात है। तो आप सभी को मेरा नमस्कार, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय श्री राम, मिलते हैं अगले वीडियो में।